आयोध्या में भगवान राम के प्राण प्रतिष्ठा के बाद दर्शन करने के लिए भक्तों का जनसेला बुमड़ा है मंगलवार के दिन भगवान राम के दर्शन करने के लिए शर्दालूओं की जबरजस्त भीड आयोध्या में देखी गई दर्शन करने के लिए आयोध्या में लंबी लंबी लाएने लगी हुई हैं वही शाम करीब चार बजे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितनात एक बार फिर आयोध्या पहुचे आयोध्या पहुचकर मुक्यमंत्री योगी आधितनात ने आयोध्या की भीड का जाएजा लिया उन्होंने पबलिक एडर्स सिस्टम के जरीए रामभक्तों से अपील की की दर्शन के लिए हड़ बढ़ाएं नहीं जब भीड नॉर्मल हो जाए तभी बे लोग आयोध्या आएं उतरप्रदेश के प्रमुक्स अचिप ग्रह संजे प्रसाद और स्पेशल डीजी प्रशांत कुमार विवस्था समालने के लिए राममंदिर में फिलहाल मौजूद हैं इस्पेशल डीजी प्रसांत कुमार ने वीड को लेकर बड़ी बात कही उन्होंने सभी से धहर बनाए रखने की अपील भी की मौजूद हैं और मैं और हमारे प्रमुसचिव भी यहां खुद विवस्थाओं को देखने के लिए बेज़े गए हैं काशन के द्वारा यहां सुचारे रूप से दर्शन प्रारम हो गया है आज क्राउड मैनेजमेंट के लिए हम लोग ने क्यू सिस्टम को और इंप्रूव किया है और पूरे चैनल बना दिये गया है जिसके कारा जिसके तरफ से लोग जा रहे हैं लगातार और आबाधित तरीके से फुचारुपून तरीके से यहां पे अज तितने लगभ भग अपील करता हूं कि वह उत्तेजित नहीं हो वे आज न समझें कि उन्हें रामलला के दर्शन नहीं होंगे उन्हें रामलला ख़र मीं परशित हैं मैं आयव हैं जिनकी संख्या बहुत अधीक है और इनकी संख्या को देखते हुए, सभी दर्शनार्थियों को मैं रामलला की और से प्रार्था करता हूँ, अपील करता हूँ, कि किसी परकार के ज़्यादा वो तेजित नहों, और यह घवडाये नहीं की दर्शन नहीं होगा, सभी को दर्शन मिलेगा, आज देखिए साथ बज के लिए विश्राम कर देते, बारह बजे से दो बजे तक, उस विश्राम को भी नहीं किया है, और बराबर चलने हैं, इस्टे मेरे भक्तों, धाय से कने, सांती से दर्शन करें, जिसे सभी के दर्शन मिल जाए, और किसी परकार की दुर्गटना नहीं होने पावे, यह अज आप लोग किस परकार की उस्राव दर्शन करने के लालाइत हैं, वो सभी को दर्शन मिलेगा, लेकिन किसी परकार का कोई भी घटना नहीं हो जाए, इसनिये जो धक्का मुक्ती वाली बात है, वो जा सांती से रहें, एक एक विक्ती सांती से जाके, और मंदिर का दर्शन कर हैं, और इसमें घबडाय की बात नहीं है, कोई भी विक्ती ऐसा नहीं है, जिसको दर्शन कराए जाए, सभी को दर्शन मिलेगा, इसलिए सांती से और बिना किसी घबडाहट के, बिना किसी धक्का मुक्ती के, सांती से चल करकर रामला का दर्शन करें, यही हमारी अपील है और इसे समझते हुए अपनी सुरक्जार और यहां हमारे जो अधिकारी गण है उनकी पुलीस परसासन है उनकी भी समिस्या है तो इसलिए सभी लोग सान्ती से और रामला का दर्शन करें लिखिए किसी प्रकार के कोई भियानचित कार्ज नहों और कोई धकामों की नहों किसी किसी नहों नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हमारे सा तो देखके रहिए जूस्ट्व